हाय फ्रेंड्स, आज हम father kamil बुल्के के charitr की विशेषताओं की कुछ चर्चा करेंगे। आपने मानवीय करुणा की दिव्य चमक इसे पढ़ा होगा और यह एक संस्मरण है, यानी कि जब हम किसी व्यक्ति को याद करते हुए कुछ लिखते हैं तो उसे संस्मरण कर कहा जाता है। जब हम इसे पढ़ेंगे तो फादर बुल्के इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष में पढ़ते थे, तभी इनके मन में संन्यास लेने की इच्छा उत्पन्न हुई थी, यह बताया गया है। और जब वो संन्यासी बनकर भारत आ गए और भारत की संस्कृति में रच बस गए, तभी की उनकी सारी बातें इस संस्मरण में लेखक ने बताई हैं। फादर बुल्के लंबे और गोरे शरीर वाले थे, उनके बाल भूरे रंग के थे, आंखें नीली थी जिनमें करुणा की छाया हमेशा बनी रहती थी। उनके चेहरे पर एक तेज था। उनका व्यक्तित्व अत्यंत प्रभावशाली था, यानी कि बहुत ज़्यादा वो प्रभावित किया करते थे जब भी किसी से मिलते थे। उन्होंने भारत आकर के बीए, एमए, पीएचडी की उपाधियां प्राप्त की और उन्होंने संस्कृत का गहन अध्ययन किया। गहन अध्ययन किसे कहा जाता है? काफ़ी गहनता से पढ़ा उन्होंने, रुचि से उसे पढ़ा। वे रांची के सेंट जेवियर्स कॉलेज में हिंदी संस्कृत के विभाग अध्यक्ष थे। उन्होंने अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश भी तैयार किया था, यानी कि उन्होंने डिक्शनरी को लिखा था। उन्होंने बाइबिल का हिंदी अनुवाद भी लिखा था। फादर बुल्के एकदम शांत स्वभाव के व्यक्ति थे। क्रोध तो माने मानो उन्हें छू भी नहीं गया था और उनकी वाणी ओजपूर्ण थी। उनका हृदय सदैव उदात्त मानवीय गुणों से परिपूर्ण रहता था, यानी कि मानव में जो गुण होते हैं, अच्छे वाले गुण होते हैं, उनसे वो भरपूर थे और वो दूसरों के दुख को दुखी होकर के सुनते भी थे और समझते भी थे। सुख जब किसी को होता था तो वो उसे आशीर्वाद दिया करते थे, अधिक सुख की कामना किया करते थे। साथ ही फादर बुल्के मिलनसार व्यक्ति थे। एक बार जिसे नाता जोड़ लेते थे वह उसके साथ अंत तक निभाते थे और अक्सर अपनी माँ की यादों में वह डूब जाया करते थे। अपनी माँ के पत्र भी उनके पास आया करते थे। Thank you for your time.